Hello friends, welcome to my channel A one tasty foods. और आज मैं बनाने जा रही हूँ बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल Paneer Afghani की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही ईजी होता है और खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी भी होता है और आप इसे कभी भी बना के एंजॉय कर सकते हैं। तो चलते हैं Paneer Afghani की रेसिपी बनाने के लिए। तो इसे बनाने के लिए मिक्सी का जार ले लिया, इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा धनिया पत्ता और जितना धनिया पत्ता लिया है उसका एक चौथाई भाग इसमें डाल देंगे पुदीने के पत्ते। इसमें हम डाल देंगे तीन चार हरी मिर्च। तो हरी मिर्च की क्वांटिटी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितना तीखा पसंद है आप इसमें बना सकते हैं। इसमें हम डाल देंगे एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसको मैंने रफली चॉप कर लिया है, इसे डाल देते हैं। और साथ ही डाल देंगे भीगे हुए काजू। तो यहाँ मैंने 25 भीगे हुए काजू लिए हैं, अगर आपके पास काजू नहीं है तो बादाम भी इसमें ऐड कर सकते हैं भीगे हुए। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और साथ ही हम डाल देंगे, रेस्टोरेंट स्टाइल बना रहे हैं तो बिल्कुल रेस्टोरेंट में इसी तरह से चीज़ का इस्तेमाल होता है। तो मैंने यहाँ एक चीज़ स्लाइस ले लिया है और इसे डाल देते हैं। और इसमें हम थोड़ा सा डालेंगे पानी और इसको हम अच्छे से पेस्ट बना लेंगे। तो ये हमारा पेस्ट बन के रेडी है, इसे हम साइड में रख लेंगे और एक दूसरा बाउल ले लेंगे और इस पर हम डाल देंगे एक कटोरी दही। तो यहाँ मैंने फ्रेश दही लिया है, तो यहाँ बिल्कुल खट्टी दही का यूज़ ना करें। और इसमें हम डाल देंगे अमूल फ्रेश क्रीम। तो यहाँ मैंने 250 ग्राम अमूल फ्रेश क्रीम लिया है, क्योंकि हमें इसी से ग्रेवी बनानी है तो थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में इसमें हम दही और क्रीम लेंगे और इसको अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। तो बस इन दोनों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और इसमें अब डाल देंगे जो पेस्ट हमने तैयार करके रखा था, तो इसे सारा डाल देते हैं और इसे भी अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और यहाँ डाल रहे हैं कुटी हुई काली मिर्च और एक चम्मच डाल देंगे चाट मसाला और थोड़ा सा डालेंगे इसमें कस्तूरी मेथी और इस पर जाएगा आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच डाल रही हूँ मैं गरम मसाला। तो जीरा पाउडर आप भुना हुआ यूज करें और सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं इस तरह से थोड़ा थिक होना चाहिए, बिल्कुल पतला नहीं होना चाहिए। तो बस ये रेडी है। और मैंने यहाँ और यहाँ मैंने पनीर ले लिया है, तो मैंने 300 ग्राम पनीर लिया है। पनीर को इस तरह से डिप करेंगे तो उससे पहले हम पैन रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने पैन ले लिया है, गैस ऑन कर दिया है। इसमें थोड़ा सा लगा लेंगे ऑयल, बहुत ज़्यादा ऑयल इसमें नहीं डालना है, बस थोड़ा सा मैंने ऑयल लगाया और इसको चारों तरफ से इस तरह से ग्रीस कर लेंगे। तो इसे थोड़ा सा गर्म होने देते हैं, उसके बाद हम इसमें पनीर ऐड करेंगे। तो बस ये हल्का सा गर्म हो गया है, अब इसमें हम पनीर ऐड कर देंगे। तो इस तरह से डिप कर लेंगे पनीर को और इसके बाद इस तरह से हम इसमें लगाते जाएंगे। तो सारा पनीर इसी तरह से हम एक एक करके डिप करके डालते जाएंगे। और गैस का फ्लेम रखा है मैंने मीडियम।
और ये देखिए मैंने सारा पनीर इसमें ऐड कर दिया है और एक तरफ अच्छे से गोल्डन कलर आने के बाद इसे इस तरह से पलट लेंगे और दोनों साइड से अच्छे से गोल्डन कलर आने तक इसे हमें पका लेना है। तो बस इस तरह से एक एक करके हम इस तरह से पलट देते हैं और बहुत ही अच्छे से दोनों साइड से देख सकते हैं कलर आ गया है गोल्डन। तो ये बिल्कुल रेडी है। तो बस इसे हम निकाल लेंगे अब। तो सारा पनीर हमारा रेडी हो गया। आप चाहे तो इसे इसके ऊपर थोड़ा सा चाट मसाला डाल के इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। तो चलते हैं ग्रेवी बनाने के लिए। ग्रेवी बनाने के लिए कढ़ाई ले लिए, इसमें एक चम्मच मैंने ऑयल ऐड किया है और इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बटर। तो बटर को पहले अच्छे से हम मेल्ट होने देते हैं। तो लगभग दो चम्मच इसमें मैंने बटर ऐड कर दिया है और इसमें एक डाल देंगे हरी इलायची, एक दालचीनी का टुकड़ा और यहाँ डालेंगे दो से तीन लौंग और एक तेज़पत्ता। इसको थोड़ा सा पकने देंगे हम। और आप चाहे तो यहाँ बारीक कटा हुआ अदरक, हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। तो बस इन सबको पकने के बाद हमने जो ग्रेवी बना के रखी थी तो ये सारा ग्रेवी इसी में ऐड कर देंगे और इसे हम पाँच से छः मिनट तक अच्छे से कुक करना है। और इसमें हमने दही भी ऐड किया है, तो आपको लगेगा कि ये दही डालते ही फट जाएगा, लेकिन इसमें हमने काजू भी ऐड किया है जो बाइंडिंग का काम करेगा। तो बस इसे हाई फ्लेम पे आप रहने दें और इसे अच्छे से कुक होने दें पाँच से छः मिनट के लिए। तो यहाँ ये थोड़ी सी ग्रेवी गाढ़ी नहीं है, आपका अगर ग्रेवी गाढ़ी लगे तो आप उसमें पानी ऐड कर सकते हैं। तो मैं इसमें पानी अभी ऐड नहीं करूँगी और इसे अच्छे से कुक होने देंगे चार से पाँच मिनट के लिए, अच्छे से बॉयल आने देंगे और लगातार चलाते रहेंगे। तो बस इसे बीच बीच में इस तरह से चलाते रहेंगे जब भी ये बॉयल आएगा और बस इसे अच्छे से कुक करेंगे पाँच मिनट तक। तो देख सकते हैं धीरे धीरे ये जो ग्रेवी है थिक होने लगी है, तो थोड़ा सा और थिक कर लेंगे हम। तो ये अच्छे से देख सकते हैं ये थिक हो गई है, इससे ज़्यादा थिक नहीं करेंगे। अब इसमें हमने जो पनीर रेडी करके रखा है वो पनीर इसमें ऐड कर देंगे। तो बस इसमें एक एक करके डाल देते हैं और पनीर डालने के बाद इसे एक मिनट और हम कुक कर लेंगे। तो बस सारा पनीर डालने के बाद इसको अच्छे से हम मिला लेते हैं और इसे एक मिनट के लिए और अच्छे से कुक होने देते हैं। तो बस एक और बॉयल आ जाए और ये हमारे अच्छे से रेडी हो गई है। बस गैस अब बंद कर देंगे और ऊपर से हम थोड़ा सा डाल देंगे हरा धनिया। तो ये Paneer Afghani बिल्कुल रेडी है। Paneer Afghani बन के रेडी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना है और इसे बनाना बहुत ही इजी है। तो आप इसे बनाएं, अपनी फैमिली के साथ एंजॉय करें और कैसी लगी मेरी आज की रेसिपी कमेंट में ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.